नमस्कार, स्वागत है आपका Money9 के prime time show MoneyTime में। मैं हूं मीनू शर्मा, लेकर हाजिर हूं आपके लिए Personal Finance, बिजनेस, कॉरपोरेट और पॉलिसी से जुड़ी बड़ी खबरें जो डालती हैं आपकी जेब के साथ साथ आपकी जिंदगी पर भी सीधा असर। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का खबरों का सिलसिला। फेस्टिव सीजन में दालों के दाम ना बढ़े, इसलिए सरकार ने तुअर और उड़द दाल पर स्टॉक लिमिट को दो महीने और बढ़ा दिया है। अब इकतीस दिसंबर तक तुअर और उड़द दाल पर स्टॉक लिमिट लागू रहेगी। Food and consumer affairs ministry ने होलसेल और बड़े चेन रिटेलर्स के लिए स्टॉक लिमिट को दो सौ टन से घटाकर पाँच पचास टन कर दिया है। मिलर्स के लिए भी स्टॉक लिमिट को घटाया गया है। मिलर्स अपने पास वार्षिक क्षमता का पच्चीस फीसदी ही स्टॉक रख सकेंगे। इसके अलावा सभी को अपने स्टॉक का खुलासा भी हर हफ्ते सार्वजनिक पोर्टल पर करना होगा। जमाखोरी रोकने और कीमतों को बढ़ने से रोकने के लिए सरकार ने इस साल जनवरी में तुअर और उड़द दाल पर स्टॉक लिमिट लगाने की घोषणा की थी। बैंकों में सकल एनपीए और पूंजी पर्याप्तता की स्थिति बिल्कुल भी संतोषजनक नहीं है। शहरी सहकारी बैंक का कुल एनपीए बढ़कर आठ दशमलव सात फीसदी हो गया है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने एनपीए संकट से बेहतर ढंग से निपटने के लिए बैंकों को सुझाव दिया कि बेहतर आकलन के साथ क्रेडिट जोखिम प्रबंधन पर ध्यान दिया जाना चाहिए। एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के वृद्धि अनुमान को छह फीसदी पर बरकरार रखा है। विश्व अर्थव्यवस्था के धीमी होने, सामान्य से कम मानसून के बढ़ते जोखिम और ब्याज दरों में बढ़ोतरी का हवाला देते हुए एसएंडपी ने अपने अनुमान को बरकरार रखा है। एसएंडपी ने रिपोर्ट में कहा है कि इस साल वृद्धि दर दो हज़ार बाईस की तुलना में कमजोर रहेगी। एसएंडपी का यह भी कहना है कि जून तिमाही में भारत की उपयोग वृद्धि के साथ साथ पूंजीगत व्यय भी मजबूत रहा। शहरों में घर खरीदने के लिए सरकार सस्ती दरों पर कर्ज उपलब्ध कराएगी। केंद्र सरकार अगले पांच साल में शहरी इलाकों में किफायती घरों के लिए सब्सिडी वाला लोन उपलब्ध कराने की योजना पर काम कर रही है। सूत्रों का कहना है कि कुछ राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले ये स्कीम लॉन्च हो सकती है। ये प्रस्तावित स्कीम बीस साल की अवधि वाले पचास लाख रुपए से कम के हाउसिंग लोन पर लागू होगी। इंटरेस्ट सब्सिडी होम लोन के लाभार्थियों के खाते में सीधे जमा की जाएगी। ये स्कीम दो हज़ार अट्ठाईस तक चलेगी। इसे आधे अंतिम रूप दिया जा चुका है। इसके बाद इसे केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। सब्सिडी वाला लोन उपलब्ध कराने पर छह सौ अरब रुपए होंगे खर्च। क्रूड तेल में उबाल आगे भी जारी रह सकता है। Global investment firm JP Morgan का ताज़ा रिपोर्ट में ये अनुमान लगाया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक एनर्जी कमोडिटीज में सुपर साइकिल के आसार हैं। कच्चे तेल की कीमतें एक सौ पचास डॉलर तक भी उछल सकती हैं, जो फिलहाल तिरानवे डॉलर के करीब बनी हुई हैं। साल दो हज़ार चौबीस में ब्रेंट क्रूड की कीमतें नब्बे से लेकर एक सौ दस डॉलर के बीच रहने की संभावना जताई गई है। इस बीच बढ़ती कीमतों के कारण इक्कीस सितंबर को भारतीय बास्केट में क्रूड की कीमत तिरानवे दशमलव पाँच डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गई, जो चौदह महीने का उच्चतम स्तर है।
एनएसई एफएनओ ट्रेडिंग के लिए कारोबारी अवधि बढ़ा सकता है। इसके लिए सेबी की मंजूरी का इंतजार है। कारोबारी अवधि में बढ़त की ये शुरुआत निफ्टी और बैंक निफ्टी सहित इंडेक्स, वायदा और ऑप्शन से होगी। एक्सटेंडेड सेशन के दौरान ट्रेडर सुबह सवा नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक भी एफएनओ कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेडिंग कर सकेंगे। एनएसई शाम छह बजे से रात नौ बजे तक के एक इवनिंग ट्रेडिंग सत्र पर भी विचार कर रहा है। यहाँ ट्रेडर सुबह सवा नौ बजे से दोपहर साढ़े तीन बजे के नियमित ट्रेडिंग ओवर के बाद भी फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग कर सकेंगे। आगे चलकर एनएसई इस सत्र को रात साढ़े ग्यारह बजे तक बढ़ा सकता है। डॉलर के मुकाबले रुपया 20 पैसे की गिरावट के साथ तिरासी दशमलव एक चार प्रति डॉलर के भाव पर बंद हुआ। कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों, विश्व की अन्य प्रमुख मुद्राओं की तुलना में डॉलर के मजबूत होने से रुपए में ये गिरावट आई है। विदेशी निवेशकों की बिकवाली से भी रुपया प्रभावित हुआ है। कमजोर घरेलू शेयर बाजार के कारण भी भारतीय रुपए में गिरावट आई। एफआईआई की बिकवाली के दबाव ने भी रुपए पर नकारात्मक असर डाला है। अब बताते हैं आपको सोने चांदी का क्या है हाल। दिल्ली सराफा बाजार में सोना साठ हजार पचास रुपए प्रति दस ग्राम पर स्थिर रहा। वहीं चांदी की कीमत चार सौ पचास रुपए की गिरावट के साथ पिचहत्तर हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति किलोग्राम रह गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ एक हजार नौ सौ बाईस डॉलर प्रति औंस रहा, जबकि चांदी की कीमत गिरावट के साथ तेईस दशमलव चार पांच डॉलर प्रति औंस पर आ गई। बायजूस जैसा मामला फिर न दोहराया जाए, इसके लिए सरकार अनलिस्टेड कंपनियों के लिए सख्त कानून बनाने पर विचार कर रही है। कंपनी लॉ कमेटी बड़ी अनलिस्टेड कंपनियों के लिए कड़े फाइनेंशियल रेगुलेशन पर विचार कर रही है। कड़े नियम लाने से पहले पैनल बड़ी कंपनियों को परिभाषित कर सकती है। कंपनी लॉ कमेटी के इस कदम की वजह एडटेक बायजूस में हुई गड़बड़ियों को माना जा रहा है। बायजूस के कई ऑडिटर्स ने कंपनी के बुक में गड़बड़ियों की ओर इशारा किया। अब खबर डीमैट खाता धारकों और म्यूचुअल फंड निवेशकों के लिए बहुत जरूरी है। डीमैट और म्यूचुअल फंड फोलियो में नॉमिनी का नाम बताने के लिए अब आपके पास केवल पाँच दिन बचे हैं। अगर तीस सितंबर तक नॉमिनी का नाम दर्ज नहीं करवाया तो डीमैट खातों और म्यूचुअल फंड फोलियो पर रोक लग सकती है। मतलब ये फ्रीज हो जाएंगे और निवेशक ना तो निवेश कर पाएंगे और ना ही अपना पैसा निकाल पाएंगे। सेबी ने कहा है कि नए और मौजूदा दोनों निवेशकों के लिए नॉमिनी का नाम बताना जरूरी है। सेबी ने ये कदम निवेशकों को अपनी संपत्ति को सुरक्षित रखने और उनके कानूनी उत्तराधिकारियों को सौंपने में मदद के लिए उठाया है। और आज की आखिरी खबर दो हज़ार रुपए के नोट से जुड़ी है। अगर आपके पास भी अभी तक दो हज़ार रुपए के नोट हैं तो इन्हें बैंक में जमा करवा दीजिए, नहीं तो पाँच दिन बाद आपको परेशानी हो सकती है। दो हज़ार रुपए का नोट बैंक तीस सितंबर के बाद लेन देन के लिए पूरी तरह बंद कर देगा। RBI के मुताबिक बाजार में अभी भी सात फीसदी दो हज़ार रुपए के नोट मौजूद हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने नौ मई को दो हज़ार रुपए के नोट को चलन से बाहर करने की घोषणा की थी। केंद्रीय बैंक ने लोगों को दो हज़ार रुपए के नोट बदलने या बैंकों में जमा करने के लिए तीस सितंबर तक का समय दिया है। इसके बाद बैंक दो हज़ार रुपए के नोट स्वीकार नहीं करेगा।
और ये थी MoneyTime में आज की बड़ी खबरें। वक्त हो गया आपसे विदा लेने का। अब आपसे होगी कल मुलाकात। Personal Finance से जुड़ी खबरों को पढ़ने के लिए, सुनने के लिए, हमारे खास कार्यक्रमों को देखने के लिए Money9 के सुपर ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए। आज का हमारा MoneyTime आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इसके साथ ही बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार, शुभ रात्रि।